गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। इस वीडियो में हम देखेंगे फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन्स का एक डेमो और वेरीफाई करेंगे कि फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन्स कितने बढ़िया तरीके से फ्लूइड या ब्लड को एब्जॉर्ब कर सकता है, जिससे कि मेंसेस के इन दिनों में फीमेल्स को बहुत अच्छा कंफर्ट प्रोवाइड हो सकता है। तो इस डेमो के लिए हम ले रहे हैं मार्केट का एक सैनिटरी नैपकिन और यह है हमारा फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन। दोनों नैपकिन्स में हम 50 ml रंगीन पानी डालेंगे और देखते हैं कि कौन सा नैपकिन ज्यादा अच्छे तरीके से फ्लूइड को एब्जॉर्ब कर सकता है। तो मैं एक सिरिंज ले रहा हूं और इसमें मैं भर रहा हूं तकरीबन 50 ml coloured water, रंगीन पानी। और सबसे पहले मैं मार्केट के सैनिटरी नैपकिन के ऊपर ये डालता हूं। सो आप देखेंगे कि जैसे जैसे मैं इसको डाल रहा हूं, it takes a second before it goes inside the napkin. और अब इसकी एब्जॉर्प्शन बहुत स्लो हो चुकी है। आप देख रहे हैं कि पानी अब अंदर और नहीं जा रहा क्योंकि इसकी एब्जॉर्ब करने की लिमिट खत्म हो चुकी है। कितना अनकंफर्ट महसूस करती होंगी वो फीमेल्स मेंसेस के दिनों में जब वो कुछ ऐसे नैपकिन्स यूज करती हैं। ड्राइनेस मेंटेन नहीं हो सकती और अगर ड्राइनेस मेंटेन नहीं है तो हाइजीन भी मेंटेन नहीं रहेगा। अब हम डालेंगे यही फ्लूइड तकरीबन 50 ml Modicare के फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन में, देखते हैं क्या फर्क होगा। Modicare Freedom Sanitary Napkins में है 8 layers of absorption and protection. ये बहुत आसानी से फ्लूइड को एब्जॉर्ब कर लेता है, ड्राइनेस मेंटेन रखता है। आप देख रहे हैं कि कितना इजीली ये सारा पानी इसके अंदर जा चुका है। इनफैक्ट 50 ml क्यों, थोड़ा सा और पानी डालते हैं because ये कोई आम नैपकिन नहीं है, ये है Modicare का फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन। सो इसमें मैं 25-30 ml रंगीन पानी, इनफैक्ट मैंने 30 ml से भी ज़्यादा रंगीन पानी और भरा है और ये सारा मैं इसके ऊपर डाल देता हूं। तो मार्केट के कंपटीशन में तो हमने डाला सिर्फ 50 ml, लेकिन Modicare Freedom Sanitary Napkin में हम डाल रहे हैं 80 ml coloured water. और इनफैक्ट एक और फर्क आप देखें कि हमने मार्केट के कंपटीशन नैपकिन में पहले डाला, इसके पास ज़्यादा समय रहा फ्लूइड को एब्जॉर्ब करने के लिए, लेकिन फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन में हमने पानी बाद में डाला तो इसके पास बहुत कम समय रहा फ्लूइड को एब्जॉर्ब करने के लिए। लेकिन अब हम वेरीफाई करेंगे कि इन, इनमें से किस नैपकिन की एब्जॉर्प्शन पावर ज़्यादा है। तो ये देखने के लिए हम लेंगे दो टिश्यू पेपर्स और ये टिश्यू पेपर्स हम इन नैपकिन्स के ऊपर रख देंगे और इक्वल फोर्स के साथ हम इसको प्रेस करते हैं, देखते हैं क्या होता है। सो मैं इक्वल फोर्स दे रहा हूं दोनों नैपकिन्स के ऊपर।
और आइए अब हम टिश्यू पेपर उठा के देखते हैं कि क्या फर्क है। जो मार्केट का सैनिटरी नैपकिन है उसके ऊपर टिश्यू पेपर एकदम गीला हो चुका है, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं है, एकदम गीला है, जो ये दिखाता है कि मार्केट का सैनिटरी नैपकिन ने फ्लूइड को अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब नहीं किया। आप देख रहे हैं टिश्यू पेपर एकदम गीला है, इनफैक्ट मेरा हाथ भी एकदम गीला हो चुका है। लेकिन अगर हम देखें इस टिश्यू पेपर को जो हमने प्रेस किया था Modicare Freedom Sanitary Napkin पे, वो एकदम सूखा है, एकदम ड्राई है, जो कि ये दिखाता है कि फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन ने कितने बढ़िया तरीके से 80 एम एल फ्लूइड को एब्जॉर्ब किया। और अगर मैं इसके ऊपर अपना हाथ दोबारा प्रेस करूं तो कुछ भी पानी मेरे हाथ के ऊपर नहीं आ रहा। सो हैवी ब्लड लॉस के दिनों में भी फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन एब्जॉर्प्शन बहुत बढ़िया तरीके से करता है, फ्लूइड की ड्राइनेस को मेंटेन रखता है और हाइजीन को मेंटेन रखता है। और मेरे हिसाब से फ्रीडम सैनिटरी नैपकिन्स को प्रमोट करना हम सबकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। Thank you so much.